Hello everyone, this is Siddharth Patel, welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल मिलते हैं। यहां पर ऐसा नहीं होता है कि दो चैप्टर फ्री में देने के बाद Magnet Brains आपसे कोई फी चार्ज करता है, आपसे कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करता है। आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं non ferrous minerals का डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बात करेंगे। हम लोगों ने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में जो Ferrous Minerals होते हैं उनके डिस्ट्रीब्यूशन के लाइक आयरन ओर वगैरह, मैंगनीज, इनके हमने क्या बात कर ली, इनके हमने डिस्ट्रीब्यूशन की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। अब बारी है ये जो non ferrous minerals होते हैं इनका इंडिया में कहां कहां डिस्ट्रीब्यूशन है उसे समझने की बारी आती है। Non ferrous minerals क्या होते हैं? Non ferrous minerals वो होते हैं जिसमें आयरन कंटेंट नहीं होता है, ठीक है। Ferrous Minerals वो होते हैं जिनमें आयरन कंटेंट ज्यादा होता है और नॉन फेरस वो होते हैं जिसमें आयरन कंटेंट नहीं होता है, ठीक है। क्लियर हुआ? एक चीज और जो मैं आपको बार बार रिपीट कर रहा हूं कि इस चैप्टर का मैप वर्क आपको अच्छे से कब मिलेगा, ये जब पूरा चैप्टर जैसे ही कंप्लीट होगा आपको एक ही वीडियो में पूरे Geography का मैं आपको मैप वर्क दे दूंगा, ठीक है। तो एक ही वीडियो में हम सारा मैप वर्क बहुत अच्छे से सॉल्व कर लेंगे, तो आप मैप वर्क को लेके बिल्कुल भी चिंतित ना हो कि अभी मैप वर्क हुआ नहीं है कैसे होगा। मैप वर्क को लेके आपको चिंतित नहीं होना है, वो मेरा टेंशन है, आपको मैप वर्क का वीडियो मिल जाएगा समय से, ठीक है। So non ferrous minerals, India is poorly endowed with non ferrous metallic minerals except bauxite. अब यहाँ पे ये बताया गया कि नॉन फेरस जो मिनरल्स हैं वो इंडिया में बिल्कुल भी बहुत कम पाए जाते हैं। एक बॉक्साइट ही ऐसा है जो कि इंडिया में अच्छा खासा मिलता है, बाकी सारी चीजें नहीं मिलती है। क्लियर? इतना समझ में आया? Ferrous Minerals में हमने क्या देखा था कि Ferrous Minerals इंडिया में बहुत सारे हैं, इंडिया में बहुत सारे, एशिया में हमारे पास में सबसे ज्यादा है, उसमें हमारा नंबर लगता है, ठीक है, हम एक्सपोर्ट्स करते हैं। लेकिन वही जब बारी आती non ferrous minerals की तो इंडिया में नहीं मिलते हैं एक्सेप्ट बॉक्साइट। बॉक्साइट अच्छा खासा इंडिया में देखने को मिलता है, बाकी सारे मिनरल्स है लेकिन बहुत ऐसे कहते हैं ना टुकड़ों में ना के बराबर है, ठीक है। So bauxite, bauxite is an ore which is used in manufacturing of aluminium. Aluminium, aluminium के एल्यूमिनियम के उसमें बॉक्साइट की मदद लगती है, एल्यूमिनियम के मैन्युफैक्चरिंग में उसको एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम बॉक्साइट से एल्यूमिनियम बनता है, ठीक है, आप ये समझे इसको, ठीक है। Bauxite is found mainly in the tertiary deposit and it is associated with the laterite rocks occurring extensively either on the plateau hills और peninsular India and also in the coastal tracts of the country, ठीक है। सो यहाँ पे आपने अलग-अलग तरीके के रॉक्स पढ़ा, तो ये जो बॉक्साइट है वो बेसिकली लेटरिन, यहाँ पे लेटराइट रॉक्स में हमें देखने को मिलता है, ठीक है। लेटराइट रॉक्स में हमें बॉक्साइट देखने को मिलता है और कहाँ पे बेसिकली पेनिनसुलर इंडिया में ये जो कोस्टल ट्रैक्स है वहां पे हमें बॉक्साइट देखने को मिलता है। Odisha happen to be the largest producer of bauxite. Odisha में अगेन ओडिशा बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग मिनरल्स के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं तो मिनरल्स के मामले में चाहे फेरस हो चाहे नॉन फेरस हो, ओडिशा एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेट है मिनरल्स के डिस्ट्रीब्यूशन के मामले में, ठीक है। सो उड़ीसा को आपको हमेशा ध्यान रखना है। Kalahandi and Sambalpur are the leading producer. Kalahandi and Sambalpur जो उड़ीसा में है वो वहां पे हम क्या है, एक लीडिंग प्रोड्यूसर है बॉक्साइट के मामले में। The other two area which have been increasing their production are Bolangir and Koraput and Koraput, ठीक है। ये दो एरिया में क्या है, दो एरिया में हमें अभी इंक्रीजिंग प्रोडक्शन, जैसे ये कोरापुट ये आपको दिख गया, ठीक है, यहाँ पे देखने को मिलता है। बॉक्साइट हमें कहीं कहीं पता है, अमरकंटक जो है ना, अमरकंटक जो मध्य प्रदेश, अमरकंटक प्लेट्यू जो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की बॉर्डर पे, वहां पे वहां हमें बॉक्साइट देखने को मिलता है। मध्य प्रदेश में ये जो कटनी है यहाँ हमें बॉक्साइट देखने को मिलता है, ठीक है। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट जगह है जहां हमें बॉक्साइट देखने को मिलता है। क्लियर, समझ में आया? ये वाली चीज क्लियर हुई? मैप वर्क में मैं आपको सारी चीज मार्क करवा दूंगा और जो जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जहां जहां आपको लगता है कि सीबीएसई हमसे क्वेश्चन पूछ सकता है वो सारे पॉइंट्स भी हम लोग अच्छे से लोकेट कर लेंगे। Gujarat, Chhattisgarh, Madhya Pradesh and Maharashtra are the major producer. Bhavnagar, Jamnagar in Gujarat have the major deposit. Chhattisgarh have bauxite deposit in Amarkantak Plateau, while Katni, Jabalpur area and Balaghat in MP have important have important deposit of bauxite. वही मैंने अमरकंटक प्लेट्यू आपको बताया, कटनी, जबलपुर, यहाँ पे हमें देखने को मिलता है, ठीक है। Thane, Ratnagiri, Satara, Pune, Kolhapur in Maharashtra are the important producer. Maharashtra की कुछ जगह। Tamil Nadu, Karnataka, Goa are the minor producer of the bauxite. ये माइनर प्रोड्यूसर्स हैं। कर्नाटका, गोवा, तमिलनाडु, यहाँ पे हम Ferrous Minerals में देख रहे थे कि यहाँ पे कर्नाटका में तुमकुर, शिवमोगा, यहाँ पे बहुत सारे में Ferrous Minerals मिल रहे थे, लेकिन non ferrous minerals की बात आती तब ये माइनर प्रोड्यूसर में आ जाता। तब क्या होता है, तब ये माइनर प्रोड्यूसर में आ जाते हैं। प्रीवियस वाले वीडियो देखते आ रहे हो कि नहीं आ रहे हो, जो वीडियोस बन गए हैं उन वीडियोस को देखते आना, क्योंकि मैंने आपको बहुत छोटी छोटी चीजें कई बार बताई है जो कि आप इग्नोर कर सकते हैं। ये मैंने अमरकंटक प्लेट्यू, कटनी, ये सारी चीजें मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। अब बारी आती कॉपर की। कॉपर के बारे में समझ लेते हैं, कॉपर कहाँ है। देखो यहाँ पे कुछ कुछ जगह आपको याद रखनी पड़ेगी। मैंने आपको जैसे प्रीवियस वीडियो में बताया कि कभी भी क्वेश्चन आएगा, अब जरूरी तो नहीं है, मतलब मैप वर्क तो हमारा पांच नंबर का आ गया, लेकिन उसके अलावा भी तो हमें क्वेश्चंस आएंगे ना, तो वो क्वेश्चंस में मान लो कि बॉक्साइट पे लिखने को आ गया तो आपको दो तीन जगह पता होगी तो लिखोगे ना, नहीं तो लिखोगे क्या। तो आपको कुछ दो तीन जगह का नाम तो याद रखना पड़ेगा। सारी जगह का बिल्कुल याद मत, मत रखो, लेकिन दो तीन जगह का नाम आपको बिल्कुल याद रखना पड़ेगा। Copper is an indispensable metal in the electric industry for making wire, electric motor, transformer and generator. It is also mixed with gold to strengthen the jewelry. ठीक है, कॉपर तो इलेक्ट्रिक वो वायर वगैरह बनाने में गोल्ड में हम लोग मिक्स कर देते हैं इसको, ठीक है।
तांबा, ठीक है, जिसको कि वो मजबूत रहे, ठीक, जिसे हम गोल्ड में मिक्स कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक वायर, इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज में हम इसे यूज करते हैं, तांबा वगैरह बोलते हैं ना जिसे हिंदी में, समझ गए ना, तांबा आपने देखा होगा इसलिए। The copper deposit mainly occur in Singhbhum district in Jharkhand, Balaghat district in Madhya Pradesh, Jhunjhunu district and Alwar district in Rajasthan. Minor producer of copper are, uh, are in, in Agnigundala in Guntur district, Andhra Pradesh, Chitradurga and Hassan district in Karnataka and South Arcot district in Tamil Nadu. ठीक है, तो यहाँ पे आंध्र प्रदेश हो गया, तमिलनाडु हो गया एंड कर्नाटका, ये माइनर प्रोड्यूसर हो गए। और राजस्थान मध्य प्रदेश में हमें इनके थोड़े से मेजर डिपॉजिट देखने को मिलते हैं। जैसे यहाँ पे आप अलवर आपने देखा, ठीक है, ये राजस्थान में ये क्या, ये इसके मेजर प्रोड्यूसर हो गए, ठीक है। और यहाँ पे कर्नाटका वगैरह में क्या है, कर्नाटक वगैरह में ये माइनर प्रोड्यूसर है। यहाँ पे छोटे छोटे, तो यहाँ पे इन्होंने मार्क एनसीईआरटी ने वैसे भी नहीं किया है, ठीक है, क्लियर है, ये चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है, क्लियर है। तो इसी के साथ में क्या होता है, इसी के साथ में हमारा, इसी के साथ में हमारा जो non ferrous minerals का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमने कंप्लीट कर लिया है। मैप वर्क आपको ऑलरेडी मिल जाएगा। सो Magnet Brains के वीडियो आप लोग यूट्यूब से तो एक्सेस कर सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं। तो इसका सोल्यूशन भी Magnet Brains लेके आया है। वो क्या है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains dot com लिखना है आपको और सर्च पर क्लिक करना है, ठीक है। Magnet brains डॉट कॉम लिखा, सर्च पर क्लिक किया, इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। यहाँ पे आपको जिस चीज की पढ़ाई करनी हो, CBSE English medium, Hindi medium, spoken English, उस चीज पे जाके क्लिक कर देना। सपोज मुझे यहाँ सीबीएसई इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई करनी हो तो मैं सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पे गया, सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पे टच किया। Then मुझे यहाँ पे किस क्लास की पढ़ाई करनी है, मुझे class 12th की पढ़ाई करनी है, तो मैंने क्लास 12th की पढ़-, class 12th पे गया और class 12th के सभी सब्जेक्ट के वीडियो यहाँ पर स्क्रीन पर नजर आ गए, ठीक है। और अगर मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाऊंगा तो यहाँ पे मेरे को क्या दिखेगा, यहाँ पे मेरे को class 12th का Geography नजर आएगा। और जैसे ही मैं class 12th के Geography को क्लिक करूंगा, यहाँ पे मुझे class 12 geography के वीडियो नज-, वीडियोस नजर आएंगे। और ये जो वीडियोस होंगे, ये वीडियोस आपके एनसीईआरटी बुक के अकॉर्डिंग होंगे, चैप्टर वाइज अरेंज होंगे, चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज अरेंज होंगे। So it is up to you. YouTube से कंफर्टेबल हो तो यूट्यूब से पढ़ो, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पा रहे हैं तो वेबसाइट के माध्यम से आप पढ़ाई कर सकते हो। वेबसाइट पे आसानी से आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। और, और भी आसानी से पढ़ना है तो प्ले स्टोर पे जाओ, प्ले स्टोर पे Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर लो और वहां से सारे वीडियोस को एक्सेस कर सकते हो। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल मिलेंगे। सो ज़्यादा से ज़्यादा आप इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूशन, भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।